इस वीडियो में मैं लेटेस्ट अप्डेट आप लोग के लिए हूँ नीट के स्टुडेंट्स के लिए और उन में जिन बच्चों को डाउट था कि हमारी फोटोग्राफ अप्लोड होई है हमारा फोर्म रिजेक्टिट है या एक्सेप्टिट है तो उनके लिए ने अपनी की साइटमेंग नई नोटिफिकेशन जारी करिए और उस नोटिफिकेशन में क्या लिखा है मैं आपको पढ़के बताता हूँ तो जैसी आप ओपन करेंगे न्टी डोट अनएसी डॉट इन तो आपके सामने कैसा पेज खुलेगा तो इसमें क्या नोटिफिकेशन आरी मैं आपको बताता हूँ पढ़के और शुरू करने से पहले मेरे आपसे रिक्वेश्ट कर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज इसे रेगुलर अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कर लिए और साथी बैल आइकन भी प्रेस कर दीजिए तो यहां पर एक स्क्रॉलिंग च क्यों बेए जो ब्लीव ब्लीव स्क्रॉलिंग हो रही है यह मैंने आप पढ़के बताया इसका मतलब जिनमें वाइट बैग्राउंड ब्लीव बैग्राउंड या कोई भी बैग्राउंड था या यह डेट वेट उन्होंने लिखी थी नहीं लिखे थी सारे एक्सप्टेब कर दी थी बिना white background के कर दी थी तो सारे form उनके acceptable हैं इसमें कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि काफी student questions पूछे थे कि हमने बिना white background के कर दी है बिना नाम और उसके कर दी है तो क्या हमारा form reject हो जाए गाए तो नहीं आपका form reject नहीं हो और दूसरी बात आपको बताना चाहूंगा अगर आपने आपकी कोई गलती हो गई है फॉर्म पर तो इस पर भी मैंने एक वीडियो बनाई वी है यहां पर आप देख सकते हैं नीचे कैंडिडेट लॉग इन फॉर्गट रिष्ट्रेशन नंबर वन टाइम करेक्शन यह तीनों में न्यू न्यू ब्लिंक हो रहा है तो वन टाइम करेक्शन भी आप कर सकते हैं अगर आप से कोई गलती होगी तो पर ध्यान रहे आप एक बा पर क्लिक मत करें क्योंकि यह ओनली वन टाइम करेक्शन है अगर बाद में आपको कुछ ध्यान आती गलतियां तो आप फिर कर सकते हैं लास्ट डेट करेक्शन की 31 जनवरी 2019 है तो आप करेक्शन कर सकते हैं अगर आपने कोई गलती कर दी है फॉम में तो पर ध्यान रहे तब तक के लिए नमस्कार